हेलो फ्रेंड्स, AIS Educations YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत आज किस वीडियो में हम बात करेंगे इगनु का एक अपडेट है D.E.C.E. यानि की Diploma in Early Childhood Care and Education की जो विध्यारती हैं जिन्होंने की दिसंबर 2020 स्टेर्मेंट एक्जामेन से लिए अपना प्रोजेक्ट सब्मिट किया था और किसी कारण वास उनको रिसब्मिट करने के लिए बोला गया था या फी रिजेक्ट कर दिया गया था उनको एकनुने एक ओप्शन दिया है 31 मई 2021 तक वो भी अपना प्रोजेक्ट जमा कर सकते हैं ओनलाइन माध्यम से भी ओफ्लाइन माध्यम से भी तो complete details उसकी मैं दिखाऊंगा लेकिन जिससे पहले ये वीडियो में स्टार्ट करूँ जो भी स्टुडेंट्स हमारा चैनल AIS Educations पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल पर सुब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्रेस करना ना बोले थाकि जो भी वीडियो तो क्लासीज के अपडेट सम अप्लोड करें आप लोगों तक पहुंच सके तो यहां पर आप दे जा गया है कि जो स्टुडेंट्स जिनको की अपना प्रोजेक्ट DECE 04 का रिसब्मिट करना जरूरी था या रिक्वार्मेंट थी यानि कि इगनों ने उनको रिक्वार्री सब्मिट करने के लिए बोला था DECE प्रोग्राम के जो एन्रोल्ड विध्यार थी हैं और स्पेश रुपय की फीस डिमांड ड्राफ्ट के दोवारा इन फेयर ओफ इगनों पेबलेट नहीं दिल्ली बना करके इगनों रिजिस्ट्रार स्टुडेंट एवलेशन डिविजन ब्लोक बारा इगनों मैदानगड़ी नहीं दिल्ली को सेंड करनी चाहिए स्पीड पोस्ट से देच सकते हैं बाई पोस्ट जो एड्रस है वह सेम है ब्लोक बारा इगनों मैदानगड़ी नहीं दिल्ली 110068 इसके अलागा ओनलाइन रिसब्मिशन प्रोजेक्ट रिपोर्ट के ओनलाइन रिसब्मिशन के लिए पोर्टल बहुत जल्दी ओपन होगा लास्ट डेट ओफ रिसब्मिशन 31 माई 2021 रखी गई है आप देख सकते हैं यहां पर ओनलाइन पॉटल प्रिपेर करने के लिए और इमेडियेटली अर्लियेटली अवलेबल कराने के लिए बोला गया है तो यहां पर जल्दी ही अभी ओनलाइन सब्मिशन का ओप्शन भी आ जाएगा तब तक लिए इमेल पर आपट आथा या प्रोजेक्टbag हो गया था है we Regreson करते हैं और के सथ आपको कम्प्लीट करना है दुबारा चांस दिया गया है तो इस तीक द्धचरिंग नुब के दे सी प्रोग्रां के प्रोजेक्ट सब्मिशन की